हे गाइस welcome guys इस video में हम जानेंगे कि कैसे हम jQuery AJAX और सर्वर साइड लैंग्वेज PHP की मदद से सर्वर पर image को अपलोड कर सकते हैं गाइस ठीक है? तो यहाँ पर सिंपली मैंने एक इनपुट file टाइप लिया और एक बटन लिए गाइस ठीक है? तो यहाँ पर सिंपली file को चूज़ कर लेते हैं। सिलेक्ट वन image ओके तो पहले पहले देख लेते हैं image कहाँ अपलोड होगी। तो गाइस image यहाँ image वाले फोल्डर में अपलोड होगी okay select post open click on upload आप गाइस देख सकते हैं अपलोड होने के बाद उसका प्रीव्यू यहाँ पर शो हो रहा है। और इस फोल्डर में भी ये image एक डिफरेंट नाम के साथ यहाँ पर सेव हो गई है। तो गाइज़ यहाँ पर मैं सबलाइम टेक्स्ट एडिटर का यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर मेरे फोल्डर स्ट्रक्चर में तीन फाइल्स हैं index dot P H P upload dot P H P and last है jQuery min dot J S जिसे मैंने यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग में इंक्लूड कर लिया है। तो सबसे पहले गाइज़ एक सिंपल सा टेम्पलेट क्रिएट कर लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर इमेजेस के प्रीव्यू के लिए मैं यहाँ पर प्रीव्यू नाम का डिव ले रहा हूँ। इसके अंदर ही जो इमेजेस अपलोड हो जाएंगे उसके बाद जो उसका प्रीव्यू होगा वो इस डिव के अंदर शो होगा गाइज़ ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल सी मैं कुछ स्टाइल्स दे रहा हूँ उसको। तो गाइज़ अब यहाँ पर jQuery की ज़रूरत होगी, तो इसके लिए सबसे पहले स्क्रिप्ट टैग को क्रिएट कर लेते हैं। स्क्रिप्ट टैग के अंदर सबसे पहले मैं guys document dot ready function का गाइज़ यूज़ करूँगा। गाइज़ जब पेज कम्प्लीटली लोड हो जाएगा उसके बाद ही इसके इनर जो फंक्शंस होते हैं वो वर्क करेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले डॉलर से मैं इस फॉर्म वाले एलिमेंट को सिलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर ऑन सबमिट इवेंट का यूज़ कर रहा हूँ। ऑन सबमिट पर यह फंक्शन रन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे एक पैरामीटर लेना पड़ेगा इस फंक्शन के अंदर। मैं यहाँ पर ई ले रहा हूँ, आप चाहें तो कुछ और भी ले सकते हैं। तो उसके बाद guys dot prevent default function का गाइज यूज़ करूँगा मैं यहाँ पर, क्योंकि सबमिट पर क्लिक करते ही पेज रिफ्रेश हो जाएगा, तो उसे पेज रिफ्रेश से रोकने के लिए यहाँ प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट का मैं गाइज यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद गाइज डॉलर AJAX फंक्शन का गाइस यूज़ करूँगा। यहाँ पर फर्स्ट जो पैरामीटर है यूआरएल है, यहाँ पर upload dot P H P जहाँ पर आपकी file सेंड होगी वो उस, उसका यूआरएल, ठीक है। गाइस नेक्स्ट है टाइप, आप यहाँ पर गेट और पोस्ट का यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पर पोस्ट का यूज़ कर रहा हूँ। नेक्स्ट है गाइस प्रोसेस डाटा, मुझे डाटा को प्रोसेस नहीं करना तो इसलिए फॉल्स दे रहा हूँ। नेक्स्ट है कंटेंट टाइप, यहाँ पर भी गाइस मैं यहाँ पर फॉल्स का यूज़ कर रहा हूँ। नेक्स्ट गाइस कैच है, इसको भी मैं यहाँ पर फॉल्स कर दूंगा। लास्ट जो चाहिए गाइस मुझे डाटा को, कौन से डाटा को मुझे सर्वर पर भेजना है, तो यहाँ पर न्यू फॉर्म डाटा का गाइस मैं यूज़ करूँगा, जिसकी मदद से फॉर्म में मौजूद डाटा सर्वर पर सेंड होता है।
गाइस।
गाइस अगर आप क्लिक इवेंट का गाइस यूज़ कर रहे हैं तो आपको मैनुअली इस फॉर्म डाटा के अंदर आपका जो भी फॉर्म के अंदर जो भी डाटा है वो उसको अपेंड करना पड़ेगा। क्योंकि मैं यहाँ पर सबमिट इवेंट पर वर्क कर रहा हूँ तो यहाँ पर सिंपली मैं दिस का यूज़ करूँगा। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर मैं क्रिएट कर रहा हूँ सक्सेस फंक्शन। अगर सर्वर से कुछ भी रिस्पॉन्स आता है तो वो इस सक्सेस फंक्शन के अंदर शो होगा गाइस, ठीक है। तो यहाँ पर पैरामीटर डी और अलर्ट गाइस यहाँ पर वर्किंग लगा रहा हूँ for the documentation purpose guys, ठीक है। तो नेक्स्ट गाइस अगर कोई भी रिक्वेस्ट भेजने में कोई एरर आती है तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक एरर वाला फंक्शन भी क्रिएट कर रहा हूँ, ओके। और इसको मैं कॉन्सोल लॉग कर दूँगा, अगर कोई भी एरर आए तो वो कॉन्सोल लॉग हो जाएगी। ओके गाइस अब चलते हैं बैकएंड की ओर, upload dot P H P file में गाइस, ठीक है। तो यहाँ पर मैं PHP टैग का यूज़ कर रहा हूँ, ओके। और यहाँ पर सिंपली कुछ कमेंट। नेक्स्ट गाइस मुझे चाहिए उस file का नाम जो सर्वर पर आई है, ठीक है। तो file नेम वेरिएबल क्रिएट करा है मैंने और यहाँ पर ग्लोबल फंक्शन डॉलर फाइल्स का यूज़ कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ से इनपुट वाले file से file का नाम, ओके। नेक्स्ट नाम, मुझे उस का file का नाम इस डॉलर file नेम वाले वेरिएबल में सेव करना है गाइस, ठीक है। तो सिंपली इसी को कॉपी कर लेते हैं अगेन एंड अगेन। और यहाँ पर नेक्स्ट चाहिए गाइस मुझे उस file का साइज़, तो यहाँ से साइज़ का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट गाइस मुझे चाहिए उसका टाइप, टाइप, ओके। और गाइस नेक्स्ट चाहिए गाइस मुझे इसका टेम्प्रेरी लोकेशन, तो सर्वर पर जो file आई है वो उसका टेम्प्रेरी लोकेशन कहाँ है, कहाँ पे वो file फ़िलहाल टेम्प्रेरी रूप में सेव हुई है, ओके। तो आप देखना गाइस ये जो file है ये एम्प्टी है या इसमें कोई file है, ओके गाइस। तो यहाँ पर सिंपली मैं इफ़ कंडीशन का गाइस यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं एको कर दूंगा हेलो डॉक्यूमेंटेशन पर्पस गाइस, सिर्फ चेक करने के लिए, ठीक है। इसको मैं बाद में हटा दूंगा। यहाँ पर एल्स कंडीशन गाइस यूज़ कर रहा हूँ, एको जेसन एनकोड गाइस के मैं यहाँ पर यूज़र को रेस्पॉन्स के तौर पर जेसन डाटा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ एरे, एरे के अंदर मैसेज, मैसेज में गाइस मैं दे रहा हूँ please select images to upload, okay. और जो सेकेंड जो ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ वो, वो है सक्सेस, सक्सेस, ओके। और इसको दे दूंगा गाइस फॉल्स, क्योंकि यहाँ पर अभी सक्सेस नहीं हुई है, ओके, फॉल्स।
उसको चेक कर लेते हैं। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर एक अलर्ट मैसेज हो रहा है वर्किंग मैसेज के साथ, ओके, जो कि मैंने यहाँ पर सक्सेस फंक्शन के अंदर शो करने के लिए दिया था। तो सबसे पहले इसको हटाते हैं और यहाँ से पैरामीटर डी का यूज़ करते हैं। ओके, चेक अगेन, अपलोड। तो यहाँ पर गाइस एरर आ रही है अपलोड डॉट PHP में, लाइन नंबर पाँच। ओके, कोई नहीं, चेक कर लेते हैं। ओके गाइस, इसको एरर को बाद में देखेंगे, जब तक आगे की coding कर लेते हैं। तो इसको हटाते हैं यहाँ से एको हेलो को। और यहाँ पर सबसे पहले गाइस मैं अलाउड एक्सटेंशन, मतलब कौन कौन सा एक्सटेंशन वाली file को मैं अलाउड करूँगा सर्वर पर अपलोड करने के लिए, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर सिंपली अलाउड एक्सटेंशन वेरिएबल में मैं गाइस मैं एरे ले रहा हूँ। एरे में guys J P G, J P G, P N G और गिफ एक्सटेंशन अलाउड करूँगा गाइस। इसके बाद गाइस मैं चेक करूँगा जो करंट जो file है जो सर्वर पर आई है उसका एक्सटेंशन क्या है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर file एक्सटेंशन में उसका वैल्यू सेव करूँगा। तो यहाँ पर सिंपली मैं पाथ इन्फो फंक्शन का गाइस यूज़ करूँगा। इसके फर्स्ट पैरामीटर में गाइस मैं जो file है उसको एस टी आर लावर में रखूँगा गाइस, ठीक है। मतलब जो भी नाम है वो उसका जो स्ट्रिंग है वो लोअर केस में आ जाएगी गाइस, ठीक है। इसका जो सेकंड पैरामीटर है गाइस वो है पाथ इन्फो एक्सटेंशन, ओके। तो गाइज नेक्स्ट चाहिए मुझे उस file का नाम जो भी सर्वर पर आई है उसको एक यूनिक सा एक नाम दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक यूनिक नेम क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं यूनिक आईडी फंक्शन का गाइज यूज़ कर रहा हूँ। उसके फर्स्ट पैरामीटर को मैं एम्प्टी दे रहा हूँ, सेकंड में ट्रू, ओके। कॉन्कैट और से आप इसके बाद अंडरस्कोर कॉन्कैट अगेन, ओके। तो यहाँ पर मैं एस टी आर सफल ओके का यूज़ कर रहा हूँ और इसके अंदर इम्प्लोड और इसके अंदर range from E to Q, okay. तो ये एक रैंडम एक नाम जनरेट कर देगा, एक यूनिक सा नाम, ओके, file का। तो नेक्स्ट गाइज जो ये file आई है उसका एक्सटेंशन क्या था वो एक्सटेंशन इसके एंड में लगा दूंगा गाइज, ठीक है। तो गाइज इसके बाद उस file को कहाँ सेव करना है वो उसका पाथ यहाँ पर मैं डिक्लेयर करूँगा गाइज, ठीक है। तो डॉलर पाथ और यहाँ पर इमेजेस फोल्डर के अंदर मैं उसको सेव करूँगा। तो ये जो यूनिक नाम जनरेट किया था उसको यहाँ पर कॉन्कैट में लगा देते हैं गाइज, ठीक है। तो यहाँ पर इमेजेस फोल्डर के अंदर वो file यहाँ पर सेव हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद गाइज मुझे क्या करना है, तो गाइज़ अब चेक करूँगा गाइज़ कि जो सर्वर पर file आई है उसका एक्सटेंशन वही है जो यहाँ पर मैंने अलाउ कर रखे हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पर इन एरे फंक्शन का गाइज़ यूज़ करूँगा। तो उसके फर्स्ट पैरामीटर में जो file का एक्सटेंशन है वो और सेकंड पैरामीटर में जो मैंने अलाउ कर रखे हैं एक्सटेंशन वो रख दूंगा।
अगर यहाँ पर एक्सटेंशन वो नहीं है जो मैंने यहाँ पर अलाउ करे थे तो यहाँ पर एल्स कंडीशन में मैं उसको यूज़र को शो करूँगा एक जेसन डाटा जिसमें मैसेज के अंदर मैं उसको शो करूँगा इनवैलिड image फॉर्मेट, ओके, और सक्सेस इक्वल फॉल्स, ओके। और अगर इसका एक्सटेंशन वही है जो मैंने अलाउ करे थे तो मैं चेक करूँगा गाइज इस file का साइज़ कितना है, file साइज़, ओके। तो यहाँ पर बाइट्स में लिखा जाता है, तो अगर उसका साइज़ दो एम बी से ज़्यादा है तो उसको मैं एल्स कंडीशन में यहाँ पर शो करूँगा file is larger than two M B, मतलब जो file है उसका साइज़ दो एम बी से ज़्यादा है गाइस। और अगर उसका साइज़ कम है तो यहाँ पर मैं simply move uploaded file function का गाइस यूज़ करूँगा। इसके फर्स्ट पैरामीटर में गाइस जो उसका टेम्परेरी लोकेशन है वो डालना पड़ेगा, और उसके सेकेंड जो वाला पैरामीटर वहाँ पे अपलोड पाथ डालना पड़ेगा गाइस, ठीक है, सिंपली ओके। और इसके बाद गाइस जब file अपलोड हो जाएगी तो यहाँ पर मैं इसको एको कर दूंगा जेसन डाटा में, उस file का जो भी नाम है मतलब उसको प्रीव्यू के लिए यहाँ पर मैसेज में इसको रख दूंगा गाइस, ठीक है। और यहाँ पर सक्सेस ट्रू कर दूंगा। Okay, let's check it everything again. Okay, everything is good. तो गाइस html coding में अलर्ट डी, ओके, चेक कर लेते हैं क्या सर्वर से कोई रिस्पॉन्स आता है। रिफ्रेश, अपलोड, यहाँ पर upload dot P H P file के अंदर लाइन नंबर पाँच में एरर है। ओके, पहले इसको हटा लेते हैं, लाइन नंबर पाँच। तो गाइस यहाँ पर मैंने double extension guys double P H P tag का गाइस यूज़ कर लिया है, तो उसको हटाते हैं पहले। Okay, save and check again, upload. तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर मैसेज में लिखा आ रहा है please select images to upload and second guys जो है सक्सेस, सक्सेस में लिखा आ रहा है गाइस फाइल्स। तो ये जेसन डाटा है जो कि मैंने सर्वर से सेंड करा था, ठीक है। तो चलते हैं अपने अपलोड वाले file के अंदर जहाँ पर index dot P H P, upload dot P H P मेरी फाइल्स हैं गाइस, ठीक है। तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं file को अपलोड करके, पोस्ट ओपन। तो गाइस अभी भी यहाँ पे एरर आ रही है, एरर ये आ रही है कि इमेजेस जिस फोल्डर में मैं file को सेंड कर रहा हूँ वहाँ पर कोई ऐसा कोई फोल्डर है ही नहीं, तो उसको पहले इमेजेस नाम का फोल्डर क्रिएट कर लेते हैं।
ओके, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इमेजेस वाला फोल्डर दिया था, तो चेक अगेन। तो गाइस देख सकते हैं मैसेज में शो आ रहा है उसकी लोकेशन, मतलब file की लोकेशन क्या है, और सक्सेस इक्वल ट्रू, मतलब file यहाँ पर अपलोड हो गई है। ओके गाइस देख सकते हैं एक डिफरेंट नाम के साथ file यहाँ पर अपलोड हो गई है। तो गाइस इसके बाद मैं जो file upload हुई है उसको क्लाइंट साइड पर प्रीव्यू करूँगा। तो इसके लिए सबसे पहले मैं एक वेरिएबल डाटा क्रिएट कर रहा हूँ और यहाँ पर जेसन डॉट पार्स का गाइस यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि सर्वर से जो डाटा आ रहा है वो स्ट्रिंग के रूप में आ रहा है, सर एक जेएसएन के रूप में नहीं है। तो सबसे पहले मैं इसको जेएसएन में कन्वर्ट कर लूँगा। ओके नेक्स्ट गाइस मैं यहाँ पे इफ़ कंडीशन गाइस यूज़ करूँगा, डाटा डॉट एरर। ओके इसके अंदर अगर कोई एरर नहीं है तो डॉट प्रीव्यू, मतलब प्रीव्यू वाले और उस डिव को मैंने सेलेक्ट कर लिया है और उसके html में गाइज मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगा ये I M G tag. Okay और यहाँ पर एस आर सी में गाइज उसका जो file आई है उसका लोकेशन। ओके तो डाटा डॉट मैसेज, क्योंकि मैसेज के अंदर ही मैंने वहाँ पर उस file का लोकेशन दिया था। ओके नेक्स्ट गाइज अलर्ट कर दूँगा अगर सक्सेस इक्वल फॉल्स है गाइज, ठीक है। तो यहाँ पर एक file को सिलेक्ट कर लेते हैं, चूज़ फाइल्स। ओके इसको सेलेक्ट कर ले रहा हूँ, पोस्ट को अपलोड। तो यहाँ पर गाइज अलर्ट में उसका लोकेशन शो हो रहा है, मतलब उसका प्रीव्यू यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, मतलब यहाँ पर कुछ गड़बड़ हुई है। ओके गाइज यहाँ पर एरर का गाइज मैंने यूज़ कर लिया, जबकि वहाँ पर सक्सेस ही मैंने गाइज ट्रू या फॉल्स दिया था। Okay check again, choose file, अवतार वाली image को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ओपन, अपलोड। तो गाइज देख सकते हैं अपलोड होने के बाद यहाँ पर वो file शो हो रही है।